मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। और दोस्तों, हम आपको यहाँ पे R R B J E की C B T one exam जो हुआ है उसके expected cut off के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। और दोस्तों, जैसे आपकी आपको मालूम है कि दो तारीख को, दो जून को R R B J E का जो है एग्ज़ाम समाप्त हो गया, जो बाईस तारीख से चल रहा था। तो एक लंबे समय अंतराल के बाद एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है और कई शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है। बहुत सारी जोन्स हैं, हर एक जोन में अलग अलग वैकेंसी हैं। और जो अभी जो एग्ज़ाम हुआ है ये ये कॉमन पेपर हुआ है, इसमें जे ई का अलग से नहीं है और बाकी अन्य वैकेंसी जो है उन सब का भी अलग से cut off नहीं है। जो cut off है वो कॉमन cut off है और इस कॉमन cut off के लिए जो है C B T one clear करने के बाद ही आगे का जो cut off आएगा वो सब्जेक्ट वाइज cut off आएगा। जे ई हो या सी एम ए हो या फिर डी एम एस हो, इन सभी का जो cut off है इसमें अभी कॉमन cut off आएगा। और cut off दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि हम लोग जो एनालिसिस करते हैं cut off, number of vacancies सबसे बड़ा फैक्टर होता है, नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है। और सेकंड फैक्टर होता है कि कितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया, कैंडिडेट्स कितने हैं किस जोन में। और थर्ड नंबर होता है कि पेपर कैसा आया, एग्जाम का लेवल क्या था। तो दोस्तों, ये तीन इम्पॉर्टेंट फैक्टर होते हैं जिस पे हम cut off निकालते हैं। तो दोस्तों, ये cut off जो है कैटेगरी वाइज अलग अलग हम आपको सभी जोन्स का यहाँ पर बताएंगे और एक जनरलाइज cut off बताएंगे। तो जो पेपर की डिफ़िकल्टी लेवल है उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। तो डिफ़िकल्टी लेवल बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट पेपर नहीं था। और जोन वाइज वैकेंसीज़ की बात करते हैं, वैकेंसीज़ कुछ जोन में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज़ थी और कुछ जोन में वैकेंसीज़ कम थी। नॉर्मलाइजेशन होगा, नॉर्मलाइजेशन का फ़र्क कभी कभी बहुत ज़्यादा पड़ जाता है, दस नंबर पंद्रह नंबर तक नॉर्मलाइजेशन का फ़र्क पड़ जाता है। तो यहाँ पे हम अब आपको cut off दिखाने जा रहे हैं, आइए देखते हैं cut off. दोस्तों, सबसे पहले हम आपको इन जोन्स की cut off बताएंगे, चंडीगढ़ तक का, मुंबई से लेकर चंडीगढ़ तक का। वैकेंसीज आप देख लीजिए, मुंबई में पंद्रह सौ चौवालीस वैकेंसी है, इलाहाबाद जोन में चौदह सौ छियालीस वैकेंसी है, कोलकाता में जहां पंद्रह सौ उन्नीस वैकेंसी है, चेन्नई में ग्यारह सौ तिरासी वैकेंसी है, सिकंदराबाद में सात सौ नवासी वैकेंसी है, seven hundred eighty nine vacancy है, त्रिवेंद्रम तिरुवनंतपुरम में वन थर्टी सेवन वैकेंसी है, भुवनेश्वर में टू फोर्टी टू वैकेंसी है, बेंगलोर में सेवन जीरो एट वैकेंसी है और अजमेर में eight hundred twenty five, Chandigarh में nine hundred ninety six vacancy है। तो दोस्तों, ये जो वैकेंसीज हैं इन जोन्स में, यहाँ का cut off हम आपको बता रहे हैं सबसे पहले कि यहाँ का cut off कितने जाने की उम्मीद है। कैटेगरी वाइज cut off के ऊपर डिस्कस किया जाएगा यहाँ पे। तो दोस्तों, सबसे पहले जो यहाँ का cut off हम आपको बता रहे हैं वो ये है कि इस जोन का देखते हैं तो जनरल कैटेगरी की बात करेंगे। सबसे पहले जनरल कैटेगरी में जो cut off अगर आपने बासठ से छियासठ नंबर ला रहे हैं तो आपका cut off क्लियर है। बासठ से छियासठ जनरल क्लियर है। और ओबीसी की बात कर लेते हैं। ओबीसी जो है अट्ठावन से लेकर बासठ तक अगर नंबर आपके आ रहे हैं तो ओबीसी में आप क्लियर कर जा रहे हैं सीबीटी वन, आपको सीबीटी टू देने का मौका मिलेगा। और अब यहाँ पे बात हम एससी की कर लेते हैं। एससी कैटेगरी का, एससी कैटेगरी के लिए आपको पचास से चौवन नंबर चाहिए सीबीटी वन क्लियर करने के लिए। तो ये दोस्तों हो गया एस एससी कैटेगरी का। अब बची एसटी कैटेगरी का। एसटी कैटेगरी का भी देख लेते हैं। एसटी कैटेगरी के लिए आपको तैंतालीस से पचास नंबर तक cut off जाने की संभावना है। तैंतालीस से लेके पचास नंबर तक आपका cut off यहाँ पे जा सकता है, तैंतालीस टू पचास एसटी कैटेगरी का। तो जनरल जहाँ पे बासठ से छियासठ नंबर चाहिए आपको, एससी कैटेगरी पचास से चौवन चाहिए, ओबीसी अट्ठावन से बासठ चाहिए और एसटी का तैंतालीस से पचास नंबर आपको चाहिए। अगर इतने नंबर आपके अगर बन रहे हैं तो आपका cut off क्लियर है इन जोन्स के लिए। जो जोन जो जोन यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया है, मुंबई, इलाहाबाद, कोलकाता, चेन्नई, सिकंदराबाद, तिरुवनंतपुरम, भुवनेश्वर, बंगलोर, अजमेर और चंडीगढ़ के लिए। अब आगे की जोन के लिए cut off देखते हैं। चंडीगढ़ के बाद चंडीगढ़ के बाद जो जोन आते हैं वो उसमें आता है रांची, वैकेंसी है तीन सौ पैंसठ, गोरखपुर छः सौ पैंतालीस वैकेंसी है, अहमदाबाद की वैकेंसी तीन सौ निन्यानवे है, भोपाल की वैकेंसी तीन सौ तिरासी है, गुवाहाटी की वैकेंसी पाँच सौ छियासी है, पटना की दो सौ निन्यानवे, मालदा की दो सौ अड़तालीस, सिलीगुड़ी की एक सौ उनसठ वन फाइव नाइन, मुजफ्फरपुर जोन की वन फोर्टी फोर, बिलासपुर जोन की चार सौ चार है और जम्मू की चार सौ साठ है। टोटल जो वैकेंसी थी वो आपकी तेरह हज़ार चार सौ सत्तासी वैकेंसी थी। तो इन जोन्स में कितना cut off जाएगा दोस्तों, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जनरल की बात करेंगे। जनरल कैटेगरी का यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी का साठ से चौंसठ साठ से चौंसठ cut off जाएगा और ओबीसी का जो cut off जाएगा वो पचपन से उनसठ, इसके साथ साथ एससी का cut off उनचास से लेके तिरेपन, एसटी का cut off फोर्टी टू से लेके फोर्टी सेवन तक। तो ये दोस्तों cut off है। और इतना cut off अगर आपका सी बी टी वन में इतना क्लियर हो रहा है तो आप समझ लीजिए कि आपका C B T one clear हो रहा है। आप सी बी टी टू की तैयारी कीजिए। सी बी टी टू में जो है आपकी ब्रांच के पेपर आएंगे और जो अलग अलग वैकेंसीज हैं उनके cut off अलग अलग होंगे। जैसे सी एम ए का cut off अलग जाएगा, D M S cut off अलग जाएगा और वैकेंसीज में इसी तरह इंजीनियरिंग की जो ब्रांचेस हैं उनका cut off अलग जाएगा। तो दोस्तों ये थी एक cut off जिससे कि आप सी बी टी वन का अपना देख सकते हैं कितना क्लियर हो रहा है, कितना नहीं क्लियर हो रहा है। दोस्तों डिटेल में एनालिसिस अभी की जाएगी, हर एक जोन की एनालिसिस की जाएगी, कितने अभ्यर्थी बैठे, कितनी वैकेंसी है। वैकेंसी तो खैर मैंने आपको यहाँ पे जोन में बता दिया कितनी वैकेंसीज हैं। जैसे कि आप एग्जाम्पल ले लीजिए मुंबई का, मुंबई जोन में कितनी वैकेंसी है, पंद्रह सौ चौवालीस वैकेंसी है। अब कितने छात्रों ने यहाँ पे पेपर दिया और वहाँ पर उनके cut off क्लियर होने, स्पेशली मुंबई का cut off कितना क्लियर होने की संभावना है, ये आपको जनरलाइज cut off बताई गई है। अभी जोन वाइज cut off हम एक एक जोन का आप cut off हम आपको धीरे धीरे बताते रहेंगे। दो चार दिन में सारी जोन का cut off हम आपको बता देंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।